जय माता दी। बड़ों को मेरा चरण स्पर्श और छोटों को मेरा प्यार। स्वागत करती हूँ आपके अपने इस YouTube channel पर और आज बताऊंगी आपको फ़रवरी मंथ का राशिफल सभी राशियों के लिए क्या खास लेकर आए हैं। तो आइए फटाफट से शुरुआत कर लेते हैं। तो शुरुआत करते हैं कन्या राशि से। कन्या राशि पृथ्वी तत्व की राशि है और इसका जो स्वामित्व, इसके जो ग्रह, इसके जो राशि स्वामी है वो है बुध ग्रह, बुध देवता। तो इस राशि में जन्मे लोग आमतौर पर बहुत बुद्धिमान होते हैं क्योंकि बुध की राशि है। इनकी अगर मैं बोलूँ किसी को समझने की, किसी को परखने की, इनकी सिक्स सेंस बहुत अच्छी होती है और यही वजह है कि ये लोग सही समय पर सही डिसीजन ज़रूर ले लेते हैं। वो कहते हैं ना लास्ट मिनट पे क्विक डिसीजन, लेकिन बढ़िया लेते हैं। कन्या राशि के जो लोग बिजनेस करने में रुचि रखते हैं वो ज़्यादातर सफल देखे गए हैं क्योंकि जॉब इनको ना किसी के अंडर बंद के काम करना अच्छा नहीं लगता है, तो ये बिजनेस बहुत अच्छे से कर लेते हैं। तो आइए बात करते हैं कि कन्या राशि वालों के लिए जो फ़रवरी का मंथ है वो कैसा है। तो मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ये मंथ औसत रूप से बोलूँ तो मिक्स रिजल्ट देने वाला होगा क्योंकि ग्रहों की स्थिति ज़्यादा अनुकूल नहीं है। इस मंथ आपके सिक्स्थ हाउस में यानी कि छठे भाव में शनि की स्थिति अगर हम देखें तो आपके करियर और आर्थिक जीवन के लिए अच्छी साबित हो जाएगी। लेकिन शनि क्योंकि धीरे धीरे चलते हैं, शनि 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 है ना, शनि की चाल धीरे धीरे है, इस वजह से आपको जो आपके रिजल्ट है वो धीरे धीरे मिलेंगे, जिस वजह से आप थोड़ा परेशान हो सकते हैं। तो छठे भाव में बुध के साथ सूर्य की स्थिति आपके स्वास्थ्य को थोड़ा सा प्रभावित कर सकती है, जिस वजह से आपको आंख और पेट की प्रॉब्लम हो सकती है। शनि आपके छठे भाव में स्थित है, इसके कारण काम में आपका प्रदर्शन अच्छा रहेगा। लेकिन मंथ के जो फर्स्ट फेज की मैं बात करूं तो सूर्य आपके सिक्स्थ हाउस में, छठे भाव में बुध के साथ स्थित होंगे, जिसके कारण आपको कुछ समस्याएं जैसे कि काम डिले से होना, जॉब में बहुत ज़्यादा प्रेशर होना आपके ऊपर, ये सारी चीज़ें आप देखेंगे कि ज़रूर होंगी। लोगों के साथ भी ना बात के अनबन हो रही है, तो इसको आप ज़्यादा सीरियस मत लीजिएगा, अपने दिमाग पे हावी मत होने दीजिएगा, क्योंकि अगर आप कन्या राशि के तो आपका दिमाग ही आपके लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, मैं ये कहूँगी। तो इसमें अच्छी चीज़ें फिल करिए, टेंशन मत लीजिए। आपके आठवें भाव में राहु और दूसरे भाव में केतु की स्थिति होने के कारण आपको अपने साथ के लोगों से या कहूँ मैं सीनियर लोगों से कुछ ना कुछ परेशानी देखने को मिलेगी। मैंने कहा ना लोगों से मनमुटाव है, तो ऐसी समस्या आएंगी, बट ठीक है। आपके सेवेंथ हाउस में बृहस्पति की स्थिति और चंद्र राशि पर इसकी दृष्टि पड़ने की वजह से आप अपने करियर में आने वाली समस्याओं को दूर करने में सक्षम होंगे, इसलिए टेंशन मत लीजिए। आप खुद का बिजनेस कर रहे हैं तो ये मंथ आपके लिए अच्छा साबित होगा, मैं ये कहूँगी आपको। बस जॉब वालों के लिए थोड़ा सा दिक्कत रहेगी। पाँच फरवरी तक आपको कहीं ना कहीं मैं बोलूँ लोन लेना पड़ सकता है, कर्जा लेना पड़ सकता है। और अगर आपने लोन के लिए अप्लाई किया था तो आपको पाँच फरवरी तक लोन ज़रूर मिल जाएगा, क्योंकि दूसरे भाव में स्वामी शुक्र आपके छठे भाव में सूर्य के साथ स्थित होंगे। पंद्रह फरवरी के बाद शुक्र सातवें भाव में गोचर करेंगे और गुरु पहले से ही सातवें भाव में विराजमान होंगे, जिसके फलस्वरूप आपकी अर्निंग पर प्रभाव अच्छा होगा। इस मंथ दूसरे और आठवें भाव में राहु और केतु की स्थिति के कारण आपको एक पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी दोनों ही देखने को मिलेगी, इसलिए आप परेशान मत होइए। आपके लिए तो ये नॉर्मल सी बात है कन्या राशि वालों के लिए, है ना। साथ ही वृषभ राशि में मंगल की स्थिति अनुकूल नहीं है, जिसके कारण आपको परिवार में थोड़ा सा कलह देखने को मिलेगा, लड़ाई झगड़ा देखने को मिलेगा। आपको ना छोटी छोटी बात पे जल्दी गुस्सा आएगा। तो विशेष रूप से अगर मैं बोलूँ मंथ का जो फर्स्ट फेज है आपके लिए संबंध अपने भाई बहनों के साथ कह लीजिए या अपने पेरेंट्स के साथ कह लीजिए या आपके लाइफ पार्टनर के साथ थोड़ा अच्छे नहीं रहने वाले हैं। तो मैं आपको ये सलाह दूंगी कि इस दौरान आपको गुस्सा नहीं करना है, गुस्सा करने से बचिए, शांत रहिए, कूल रहिए, तो आपके लिए सब बढ़िया रहेगा। मंथ के सेकेंड फेज की अगर मैं बात करूँ तो पंद्रह फरवरी के बाद बृहस्पति की अनुकूल स्थिति और आपकी चंद्र राशि पर इसकी दृष्टि पड़ने से आपकी पारिवारिक समस्याओं में सुधार देखने को जरूर मिले। तो परेशान मत होइए, कन्या राशि के लोग हैं तो परेशान बिल्कुल मत होइए। ये मंथ आपके लिए अच्छा रहने वाला है। शुरू में दिक्कत आएगी, लेकिन जैसा कि मैंने कहा ना, आपकी डिसीजन मेकिंग बार अच्छी होती है। अगर आपकी जन्म कुंडली में बुध ग्रह अच्छे हैं तो ये मंथ आपके फेवर में रहेगा, प्रतिकूल नहीं अनुकूल रहने वाला है। माँ दुर्गा का पाठ करिए, दुर्गा चालीसा का पाठ करिए, ये आपके लिए बहुत ही उत्तम साबित होगा। आप वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जय माता दी।